नमस्कार, आप देख रहे हैं न्यूज लाइव, मैं हूं आपके साथ शिवम यादव। नोएडा के शाहबेरी गांव में मंगलवार रात दो इमारतों के ढहने से हुए हादसे में मरने वालों का आंकड़ा नौ तक पहुंच गया है। राहत और बचाव कार्य के दौरान लगातार शवों की बरामदगी की जा रही है। बुधवार देर रात तक आठ शवों को निकाला जा चुका है और आज सुबह एक और शव मिलने के साथ ही मरने वालों की संख्या बढ़ गई है। इस घटना के पीड़ित परिवारों को मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने दो दो लाख रुपए के मुआवजे का ऐलान किया है। साथ ही जिम्मेदार अधिकारियों को निलंबित कर दिया गया है। अब तक प्रोजेक्ट मैनेजर और असिस्टेंट प्रोजेक्ट मैनेजर को निलंबित कर दिया गया है। साथ ही मामले की जांच मेरठ आयुक्त को सौंप दी गई है। मुख्यमंत्री ने जिम्मेदार अधिकारियों पर एफआईआर दर्ज करने के आदेश दिए हैं। साथ ही विभा चहल को ओएसडी पद से हटा दिया गया है। वहीं पुलिस ने अब तक इस घटना के सिलसिले में तीन लोगों को गिरफ्तार किया है, जबकि 18 अन्य के खिलाफ गैर इरादतन हत्या और आईपीसी की अन्य धाराओं के तहत एक मामला दर्ज किया है। गिरफ्तार गंगा शरण ने खुलासा किया है कि मैंने तीन साल पहले ये जमीन बेच दी थी। उसने बताया कि बिल्डिंग का नक्शा पास नहीं है। शाहबेरी में किसी बिल्डिंग का नक्शा पास नहीं है। यहाँ सब कुछ अवैध काम होता है। उसका कहना है कि मिली भगत से रजिस्ट्री कराई गई है। जो इमारत गिरी है उसके बिल्डर फिलहाल फरार हैं। बिल्डर पंकज गोयल गाजियाबाद का रहने वाला है, जबकि दूसरे बिल्डर सलीम वो मेरठ वाल के रहने वाले हैं।